Learning market with Manish में आज हर वीक की तरह इस वीक भी हम अपना सेक्टोरल आउटलुक एंड लर्न ये लेवल समरी डिस्कस करेंगे संडे के वीडियो में। प्लस कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ फ्लो हो गया, क्या चल रहे हैं एंड ऑल that, वो सब देख लेंगे। एंड कुछ इंपॉर्टेंट अगर इवेंट्स हैं इस वीक में तो वो समझने की भी कोशिश करेंगे। प्लस एक शुरू का पाँच छः मिनट में एक ये भी डिस्कशन करूंगा कि ये जो दुनिया भर में अभी चल रहा है, सारे stock markets all time high पे हैं, बट हर जगह आपको सुनने में आ रहा है ये इकोनॉमिक रिसेशन में गई, वो इकोनॉमिक रिसेशन में गई, तो ये सब एक्चुअली मतलब वर्कआउट कैसे करता है ये मैं बताऊंगा। हमारा मार्केट, हमारा इकोनॉमी रिसेशन में नहीं है, पहला बात तो वो है। तो ओवरऑल मैं कंटेक्स्ट समझाने की कोशिश करूँगा कि हो क्या रहा है दुनिया भर में जिसके कारण स्टॉक मार्केट इस तरह से हाई पे हाई लगा रहे हैं, एंड आने वाले वीक के लिए, इनफैक्ट आने वाले टाइम के लिए भी हमारा क्या आउटलुक रहेगा वो भी हम डिस्कस करेंगे। मैंने चार्ट एनालिसिस में इस चीज़ को डिटेल में फ्राइडे वाली वीडियो में समझाया है, फ्राइडे वाले वीडियो डिटेल से देखिए तो आपको समझ में आएगा कि ओके ये किस तरीके से वर्कआउट करता है। लेकिन हम लोग अभी क्या डिस्कस करेंगे, हम लोग अभी डिस्कस करेंगे कि अपना इस वीक के लिए सेक्टर आउटलुक क्या रहने वाला है। जैसे मैंने बताया कि हम लोग ये भी डिस्कस करेंगे कि ये क्या चल रहा है ग्लोबली सिनेरियो, एंड लास्ट में लेवल समरी देख लेंगे कि किन लेवल्स को हमको वॉच आउट करना चाहिए, इसके बाद trading बन सकता है। नाउ ये भी देख लेंगे कि अगर कुछ स्ट्रैडल स्ट्रैंगल बना के कुछ पॉसिबिलिटी चल रही है क्या, सिचुएशन चल रहा है क्या ऐसा, तो वो भी हम लोग एक बार डिस्कस कर लेंगे थोड़ली, जिससे हमको थोड़ा क्लैरिटी मिल जाए एंड उससे फिर थोड़ा समझ में आए कि ओके ठीक है किस तरीके से वर्कआउट कर सकते हैं इसको हम, एंड उससे थोड़ा सा आप लोग को ज़रूर हेल्प मिलेगा, ऑब्वियस सा बात है। चलिए डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। नाउ पहला चीज़ कि जैसे क्या होता है कि ग्लोबल मार्केट्स आप लोग को दिख रहे होंगे कि ऑल टाइम हाई पे कंटिन्यूअस चले जा रहे हैं, राइट। तो अगर global markets continuously all time high पे चल रहे हैं तो कुछ तो रीज़न होगा। देखिए होता क्या है, जैसे आप बता रहे हैं मेजर इकोनॉमी रिसेशन में जा रही हैं। पहले क्या होता था, जब रिसेशन में इकोनॉमी जाती थी ना, तो लोग सोचते थे कि बिजनेस को कैसे ग्रो किया जाए। अब क्या होता है कि इकोनॉमीज अगर रिसेशन में जाती है ना, तो ये लोग क्या करने लगते हैं, ये लोग जो भी इन्वेस्टर्स होते हैं, ग्लोबल इन्वेस्टर्स होते हैं एंड ऑल that, वो देखते हैं कि देखो बिजनेस से रिटर्न आ नहीं रहा है, क्योंकि रिसेशन ज़्यादा मतलब क्या है कि अगर आपके बिजनेस में पैसा लगा हुआ है तो वो रिटर्न नहीं आ रहा है, उससे बढ़िया रिटर्न नहीं आ रहा है। तो लोग क्या करने लग गए हैं, लोग करने लग गए हैं कि एक काम करो, इसमें इन्वेस्ट करो स्टॉक मार्केट में, क्योंकि एटलीस्ट अच्छा स्टॉक मार्केट में भी लोगों को डिमांड एंड सप्लाई समझ में आने लग गया कि जितना खरीदते जाओ उतना वो पंप होते जाएगा ऊपर। पहले के जैसा नहीं है कि आप खरीद रहे हो तो कोई बेच भी रहा है। अब क्या है, बेचने वाले कम लोग हैं, क्योंकि सब लोग को लगता है ठीक है रखा हुआ है रखा हुआ है, मनी फ्लो बढ़ गया है ना, तो वैल्यू ऑफ मनी डिक्लाइन की है, लेकिन आपके मनी फ्लो मार्केट में बढ़ गया है। अब मनी फ्लो मार्केट में बढ़ने के कारण क्या होता है कि पैसे ज़्यादा हैं तो पैसे ज़्यादा हैं तो आप रखोगे क्या और लगाओगे कहाँ पे, राइट। तो कहानी यही हो गई कि आपके ये जितने भी चीज़ें होनी हैं, ठीक है, तो उसके कारण क्या होता है कि लोग को दिखता है कि भाई और तो कहीं कुछ स्कोप दिख नहीं रहा है, तो चलो एक काम करो हम लोग इसमें इन्वेस्ट कर देते हैं, आ, क्या नाम है इसका, स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट कर देते हैं। तो उससे क्या होता है, उससे ये होता है कि आपके जैसे जैसे स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट बढ़ते जाता है, आपके मनी सप्लाई वहाँ पे ग्रो करते जाती है। एंड जैसे जैसे वो मनी सप्लाई ग्रो कर रहा है तो उसके बाद वो उसी तरीके से अपना बढ़ते जाता है। तो जैसे जैसे वो बढ़ रहा है मनी सप्लाई, उसके कारण क्या होकर रखा है कि आपके स्टॉक मार्केट ऊपर छूट किए जा रहे हैं। जापान की इकोनॉमी रिसेशन में गई, उसी समय उसके मार्केट ने ऑल टाइम हाई लगाया। जापान की इकोनॉमी नाइनटीन नाइन्टीज़ में one of the fastest growing economies थी, उस समय उसका मार्केट ने ऑल टाइम हाई लगाया था। फिर थर्टी एट ईयर्स बाद जब जापान एक्चुअली रिसेशन में चला गया तब उसका स्टॉक मार्केट ने ऑल टाइम हाई लगाया। क्यों? क्योंकि पैसे आप इन्वेस्ट कहाँ करोगे? अभी तो दे, आप देखते होगे जिस भी कंट्री में पैसे की जरूरत होती है लोग जापान से फंडिंग आती है, क्योंकि जापानीज इन्वेस्टर के पास जगह नहीं है पैसे खर्चा करने का। इनफैक्ट उनके यहाँ बैंक में अगर आप पैसे रखते हो ना तो पैसे आपके कटते हैं, मतलब वो नेगेटिव इंटरेस्ट रेट वाला कंट्री है कि अगर आपको बैंक में पैसे रखने हैं तो आपके आ, मतलब जो इंडिया में इंटरेस्ट रेट आपको मिलता है साल के एंड में, भले नॉमिनल मिले, वहाँ पे माइनस होता है। तो लोग वहाँ पे क्या देखते हैं कि भाई इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ खोजो, तो उससे क्या होता है कि ठीक है। तो इसी तरह से काफ़ी सारे कंट्रीज़ हैं जहाँ दिख रहा है उनको कि इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं हो रहा है, तो वो लोग क्या कर रहे हैं, स्टॉक मार्केट में पैसे डाल रहे हैं। अब ये स्टॉक मार्केट में पैसा डालने के कारण कंटिन्यूअस बेसिस पे आपके इंक्रीज़ किए जा रहा है आपका money supply, and money supply increase करने से क्या है, स्टॉक मार्केट्स बुलिश हुए जा रहे हैं। तो इसका मतलब क्या है कि स्टॉक मार्केट्स कभी नीचे नहीं आएंगे क्या? आ सकते हैं, कोई ग्लोबल ख़राब इवेंट हुआ तो एक संग बहुत बड़ा करेक्शन भी आएगा, लेकिन वो होने के बाद वो कब होगा किसी को नहीं पता। जब तक वो नहीं होता है तब तक परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, और तब तक तो फिर लाइफ is enjoy वाला हाल है, तो एंजॉय करिए। हाँ, हम लोग ट्रेडर्स हैं तो हमको इंट्राडे में हो सकता है सौ पॉइंट का करेक्शन भी मिले, सौ पॉइंट की रैली भी मिले, जो मिले वो अप्रोच आपको रखना होगा, उसके लिए मेंटली रेडी रहना होगा। इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से ठीक है, बबल है, ओवर वैल्यूएशन है, सब चीज़ है, बट फिर भी मनी फ्लो आ रहा है। जब तक मनी फ्लो आएगा, वो मैंने कल एक ट्वीट भी किया था कि पहले stock market used to run on liquidity, now it runs on steroids. तो स्टेरॉइड्स ऑफ एसआईपी, अब एसआईपी का भी मतलब लिक्विडिटी ही होता है, बट पहले क्या था कि जिस कुछ लोगों के पास पैसा था वो मार्केट को पुश करते थे, अब सबके पास पैसा है, सब पुश कर रहे हैं, तो जिस चीज़ को सब लोग धक्का देने में लगे हुए हैं वो तो आगे बढ़ेगा ना। तो वही वाला कहानी है। अगर मान लो कार ख़राब भी हो जाता है, दस लोग मिलकर धक्का देते हैं तो कार ही आगे बढ़ ही जाती है ना। अभी वही हो रहा है। तो मार्केट चार सौ पॉइंट करेक्शन देता है, एसआईपी वाले लोग लगते हैं लमसम लमसम इन्वेस्ट करने, तो क्या हो गया, अरे भाई लमसम पैसा है चलो खरीद के वापस ऊपर ले जाओ। फिर एफ I S बेच के पाँच सौ पॉइंट नीचे लाते हैं, फिर वापस से एस I P का पंप चालू हो जाता है। हर महीने पाँच छः सौ करोड़ एडिशनल तो सिर्फ लमसम वाले डाल देते हैं कि हाँ चलो ठीक है। अब सुन के ये नंबर बहुत ज़्यादा लगता है, बट अठारह हज़ार करोड़ की एस I P एक सौ चालीस करोड़ के पॉपुलेशन में, तो मतलब एवरेज में हाँ कुछ ही इंडियंस इन्वेस्ट करते हैं, बट जो इन्वेस्ट कर रहे हैं उनके पास अभी इतना पैसा है कोई हिसाब के बाहर नहीं। अगर वैसे देखें तो मेरे भी महीना में एक लाख चालीस हज़ार समथिंग की एस I P जाती है, but at at the end बात यही है कि वो आज से नहीं चल रहा है, वो कितने ज़माने से चल रहा है और बढ़ते ही गया है अमाउंट, राइट। तो अगर ये बार बार अमाउंट बढ़ते जा रहा है तो मैं खुद भी तो इन्वेस्टमेंट ज़्यादा ही कर रहा हूँ। हाँ, ये है कि इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो जब बढ़ता है तो देख के अच्छा लगता है। द द आइडिया इज़ कि दोनों का बैलेंस होना चाहिए, इन्वेस्टिंग trading दोनों ही चलते रहनी चाहिए। स्टॉक स्पेसिफिक करने में रिस्क तो रहता ही है। अब मान लीजिए किसी ने ये सब गवर्नमेंट पी एस यूज हाई पे खरीदे, वो फंसे हुए हैं, तो वो सब रहेगा हमेशा, उस तरह के स्टॉक्स वगैरह हमेशा आते जाते रहेंगे। लेकिन इंडेक्स बेस्ड इन्वेस्टिंग वगैरह जो रहता है ई टी एफ्स के थ्रू इन्वेस्टिंग, ई टी एफ्स की मेरी एक वीडियो भी आने वाली है डिटेल में, मैं उसमें मैंने समझाया भी है। ई टी एफ बेस्ड इन्वेस्टिंग हो गया, इंडेक्स बेस्ड इन्वेस्टिंग हो गया, ये सब क्या है, सस्टेनेबल लॉन्ग टर्म ग्रोथ आपको धीरे धीरे देते रहेंगे। डजेंट मीन कि मार्केट्स करेक्ट नहीं होंगे, मार्केट्स करेक्ट होते रहेंगे, टाइम टू टाइम करेक्शन देते रहेंगे, लेकिन बस यही है कि उस समय आपके पास पैसा होना चाहिए इन्वेस्टमेंट के लिए रेडी रहने के लिए, वो चीज़ है। चलिए आते हैं कि हमारा क्या रहेगा इस वीक के लिए व्यू, नेक्स्ट वीक के लिए क्या व्यू रहेगा, तो मतलब इस वीक के लिए व्यू क्या रहेगा, आने वाले टाइम के लिए क्या व्यू रहेगा, एंड उसके बाद हम अपना डिटेल डिस्कशन कंटिन्यू करेंगे। बट उसके पहले मैं आपको एक प्लेटफॉर्म के बारे में बता दूंगा जहाँ पे आपको Option trading की दुनिया में एक हेल्प मिलने वाला है। एंड यहाँ पे आपको अच्छा खासा हेल्प मिलता है इनके ऑप्शन स्टोर के थ्रू। ऑप्शन स्टोर ऐसा एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पे क्या होता है कि जो इन्वेस्टर्स Option trading करना चाहते हैं उनको एक यूज़र फ्रेंडली इंटरफेस दिया जाता है एंड टूल्स दिया जाता है जिससे एक आपको थोड़ा सा हेल्प मिलता है। प्लस वहाँ पे क्या है, एक एडुकेशनल कंटेंट भी अवेलेबल है एंड इन्फॉर्मेटिव आर्टिकल्स वगैरह भी वहाँ पे मिल जाते हैं। तो अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो मैं बताना चाहूँगा Motilal Oswal के बारे में। Motilal Oswal एक ट्रस्टेड फाइनेंशियल सर्विसेज ब्रांड है एंड इनका डिकेड्स ऑफ एक्सपीरियंस है, प्लस इनके एक्सपर्ट्स कुछ पर्सनलाइज गाइडेंस भी प्रोवाइड करते हैं। और जब ये प्रोवाइड किया जाता है तो उस समय क्या है, इनके प्लेटफॉर्म पे आप इन्वेस्टिंग trading सब कुछ कर सकते हैं। इनकी research एंड एडवाइजरी टीम बहुत अच्छी है एंड इनके ना काफ़ी सारे रिकमेंडेशंस भी चलते रहते हैं। प्लस इनके हेल्प से आप इक्विटी, फ्यूचर्स, ऑप्शन सब में ट्रेड कर सकते हैं। एंड इनके रेडीमेड ऑप्शन स्ट्रेटजीज बोल के ऑप्शन स्टोर और ऑप्शन स्टोर्स में ये फीचर रहता है। तो उससे क्या होता है कि आपको अच्छा खासा एक ट्रस्टवर्दी प्लेटफॉर्म मिल जाता है जहाँ आप Option trading कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा, चेक जरूर करिएगा एंड Motilal Oswal के संग अपना अकाउंट आप ओपन कर सकते हैं।
Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.
अब आते हैं हम अपने नॉर्मल डिस्कशन पे। नॉर्मल डिस्कशन में हमको क्या ध्यान रखना है कि देखिए, नॉर्मल डिस्कशन में ये ध्यान रखना है कि जैसे लास्ट वीक क्या था, मार्केट बुलिश होके बंद हुआ, ट्वेंटी टू थाउजेंड के ऊपर हमने क्लोजिंग करी, ये स्ट्रॉन्ग सिग्नल था एंड चार्ट पे भी स्ट्रॉन्ग दिख रहा है मार्केट। आइडिया इज कि ये जो मोमेंटम मार्केट कैच करने की कोशिश कर रहा है, ये अगर करेक्शन देके जाता, जैसे मैं चार्ट पे भी फ्राइडे वाली वीडियो में समझाया था, तो अगर करेक्शन देके जाता तो मोमेंटम और थोड़ा सा पुल थ्रू होता।
बट जैसे प्रोड्यूसर प्राइस इन्फ्लेशन यूएस में आया तो वो भी थोड़ा खराब है, तो यूएस मार्केट थोड़े करेक्ट होकर बंद हुए। अब उसका इंपैक्ट हमारे यहाँ क्या पड़ेगा वो तो देखने की बात होगी, बट इवेंचुअली ये दिख रहा है कि हाँ ठीक है, थोड़ा सा आपको करेक्टिव मूव पॉसिबल दिखता है, बट वो कब आएगा किसको किसी को नहीं पता। करेक्शन अगर दे के मार्केट जाएगा तो वो वापस तेईस हज़ार तेईस हज़ार पाँच सौ की तरफ बढ़ने की कोशिश करेगा, प्रोवाइडेड वो थोड़ा सा करेक्शन, क्योंकि देखिए कोई भी चीज़ के लिए बेस बनाना पड़ता है। अभी हमने एक पूरा वो किया है, कंसोलिडेशन किया है, अभी कंसोलिडेशन का ऊपर का ब्रेकआउट का लेवल क्या है, ट्वेंटी टू वन फिफ्टी का लेवल के ऊपर अगर ब्रेकआउट मारता है तो फिर वहाँ से फ्रेश रैली चालू हो सकती है। एंड लैगार्ड अभी एक ही चल रहा है, H D F C bank. किसी भी दिन अचानक से तीन तीन चार चार परसेंट बढ़ना वो चालू करेगा, आपको अकेले वो पूरा पुल करके तेईस हज़ार लेके चला जाएगा, उसको बस ज़्यादा नहीं दो सौ रुपये ही बढ़ना है, तो वो वहाँ से आपका पुल कर देगा वहाँ पे आपका तेईस हज़ार तक। शायद उसको ना प्रिपेयर इसी के लिए किया जाता है। मैं तो आपको बता रहा हूँ, सारे स्टॉक्स में इतनी नेगेटिविटी होने के बाद भी वो सारे स्टॉक्स में इतनी नेगेटिविटी होने के बाद भी वो ऊपर है, उसमें कुछ ख़राब नहीं हुआ था बट वो फिर भी नीचे चल रहा है, शायद उसको बचा के रखा गया लास्ट लेग ऑफ रैली के लिए। तो ये समझ में आता है एज ए ट्रेडर मुझे कि भाई ये तो लास्ट लेग ऑफ रैली के लिए बचा के रखा गया, देखते हैं कब आता है वो। चार्ट्स पे अगर देखेंगे तो H D F C bank weak दिखेगा, बट अगर आ, कोई अगर back of the mind of operator घुसने की कोशिश करे तो उसको ये समझ में आएगा कि ऑपरेटर का एक्चुअल प्लान क्या है कि इसको बचा के रखो, लास्ट में इसी से रैली करा दे। एंड जिस दिन H D F C bank चलेगा उस दिन आपको कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी किसी और स्टॉक, ठीक है, ऊपर ले जाने के लिए मार्केट का सौ पॉइंट ऊपर जाना मतलब निफ्टी पाँच सौ पॉइंट ऐसे ही ऊपर जाके बैठ जाएगा, क्योंकि सारे स्टॉक्स में तो बाकी में तो शॉर्ट कवरिंग ही ट्रिगर हो जाएंगी, क्योंकि शॉर्ट आप करेंगे किसमें, अब करेगा भी कौन, बैंक निफ्टी में शॉर्ट कवरिंग होगी, उसके ईटीएफ में बाइंग आएगी, वहाँ पे आईसीआईसीआई बैंक एक्सिस अपने आप चलने लग जाएंगे। एंड अगर एचडीएफसी में शॉर्ट कवरिंग है तो आपके निफ्टी के भी स्टॉक्स में शॉर्ट कवरिंग ट्रिगर करा देगा वो, क्यों, क्योंकि वो तो डेरिवेटिव डेटा के ऊपर चल रहा है, डेरिवेटिव डेटा में सब उखड़ जाएंगे। तो वेट करते हैं कब होगा ये। देख के ये लग रहा है कि जो मैक्सिमम लोग जो शॉर्ट में बैठे हुए हैं, पहले बता देता हूँ, मैंने शॉर्ट्स वगैरह एग्जिट करके रखा है। मैं अब इंट्राडे में भले शॉर्ट मिले तो करता हूँ, मैं शॉर्ट्स नहीं करने वाला हूँ टिल इलेक्शंस। हाँ, इंट्राडे में मिलेगा तो ज़रूर करूँगा, लेकिन मैं टिल इलेक्शन शॉर्ट नहीं करने वाला हूँ, क्योंकि मेरे को कैपिटल लूज़ करने का इच्छा नहीं है। ऑलरेडी डेंट लगा हुआ है इस साल में, और डेंट नहीं देना है भाई, क्योंकि होता है आ, इस साल अब इससे बड़ा डेंट मैं लेने वाला नहीं हूँ। हाँ, शॉर्ट करने इंट्राडे में मिलेगा ज़रूर करूँ, वो अपॉर्चुनिटी का बात है, इंट्राडे में मिल रहा है काट लिए खत्म, मतलब पोजिशनली शॉर्ट करने का मेरे में हिम्मत नहीं। वो सब के सब जितने लोग शॉर्ट में अभी भी बैठे हुए हैं ना, सब ट्वेंटी टू वन फिफ्टी पे स्टॉप लॉस लगा के बैठे हुए कि उसके ऊपर मार्केट निकले तो फिर क्या है वो, फिर वो क्या है शॉर्ट कवरिंग ट्रिगर कराएगा, बट वो होने में अभी टाइम है, तब तक ले देखते हैं। सेक्टर वाइज अगर आउटलुक देखेंगे तो IT last week अच्छा चला, फ्राइडे को जैसा प्रॉफिट बुकिंग नैस्डैक वगैरह में दिखा, अगर वो थोड़ा सा भी मोमेंटम आता है हमारे यहाँ भी थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग हो सकती है, बट देखते हैं कि होता है कि नहीं होता है। बट IT का इस वीक के लिए मेरे हिसाब से व्यू साइडवेज रहेगा। इन लेवल्स पे एक्युमुलेशन का मत सोचिए। IT companies में हायरिंग फ्रीज चल रही है, मतलब उनके पास बिजनेसेस नहीं है, मतलब उनका बिजनेस ग्रोथ उतना नहीं हो रहा है, आप ये समझो। स्टॉक्स ऑल टाइम हाई पे चल रहा है, ठीक है, चलने दीजिए। ये भी हो सकता है कि भाई एम्प्लॉय कॉस्ट कम होगा तो, या एम्प्लॉय लोग कम रहेंगे तो इनको अच्छा लगता है कि हाँ चलो ठीक है स्टॉक अच्छा करना चाहिए। बट ओवरऑल ये पॉजिटिव साइन नहीं है। पॉजिटिव साइन ये होता है कि आप हायरिंग भी जम के कर रहे हैं, प्रोजेक्ट भी आपको जम के मिल रहे हैं, कॉस्ट कम करके ना कंपनी छः महीना अच्छा कर लेगी, उसके बाद आपको ग्रोथ के लिए तो वॉल्यूम ही चाहिए, तो वो चीज़ है, तो ठीक है। बट इन लेवल्स पे चिपकाया जाएगा तो प्लीज़ अवॉइड करिएगा, साइडवेज टू नेगेटिव व्यू रहेगा। मेटल्स प्रॉफिट बुकिंग कैंडिडेट हो सकते हैं, ध्यान रखना है उसके ऊपर। डॉलर इंडेक्स स्ट्रेंथ पकड़ रहे हैं, अगर पकड़ता है तो दिक्कत आएगी। उसके बाद आपको ध्यान रखना है कि अगर किसी कारण से आपको मिलता है मोमेंटम इन एफएमसीजी, क्योंकि एफएमसीजी बहुत करेक्ट हुआ था, फ्राइडे बाउंस देने की कोशिश किया है, ये बाउंस थोड़ा सा और कंटिन्यू हो सकता है, एंड बाउंस अगर कंटिन्यू होता है तो फिर बाउंस के हिसाब से व्यू रखिएगा एंड उसके हिसाब से अपना प्लानिंग करिएगा। तो इस वीक में ये साइडवेज टू पॉजिटिव का एक्सपेक्टेशन लेके चलिए इनके लिए। अब आते हैं नेक्स्ट में अपने आ, रहेगा अपना फार्मा। तो फार्मा तो देखिए बुलिश ही चल रहा है, लास्ट दो वीक से थोड़ा म्यूटेड था, फिर से बुलिश होने की कोशिश इस वीक में कर सकता है। ऑटोज़ ऑटोज़ मेरे को लगता है कि थोड़ा सा पॉज लेना चाहिए, बहुत हो गया, ठीक है। साइडवेज टू नेगेटिव का व्यू रहेगा इस पूरे वीक के लिए। एक दिन ऊपर गया, किसी एक दिन नीचे आएगा, यही वाला कहानी इसमें चलना है। कोई मोमेंटम वाला मेरे को तो लगता नहीं है कि यहाँ पे कोई प्ले बनता है। ये हो गया। फिर उसके बाद आते हैं इंडस्ट्रियल कंस्ट्रक्शन सीमेंट। तो अभी तो ये म्यूटेड ही चल रहे हैं, कोई इनमें फैक्टर्स भी नहीं है, इस वीक कोई मेजर इवेंट भी नहीं है। इंडिया का सर्विसेज पीएमआई का डेटा आना है, बट वो सबसे हमारे यहाँ कोई फ़र्क पड़ता नहीं है। बाकी कोई इंपॉर्टेंट डेटा ऐसा है नहीं इस वीक में। तो इस वीक में आ, कोई डेटा ऐसा है नहीं कि जिसके कारण कुछ नेगेटिविटी आए। अगर ये नहीं होता है तो मोस्टली पॉजिटिव चीज़ें ही होनी है, तो उसी हिसाब से ही व्यू रहेगा एंड उसके हिसाब से ही आपको प्लान करना है। ये हो गया। हमारी वीडियोस अच्छी लगती हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मैं अभी आपको ना लेवल समरी बता देता हूँ एक लेवल समरी के लिए थोड़ा सा एक बार प्लीज़ समझ लीजिए। तो देखिए नीचे में लेवल्स क्या ध्यान रखना है, ट्वेंटी टू थाउजेंड का राउंड नंबर के ऊपर है, जब तक इसके ऊपर मार्केट है आपका बुलिश बायस इंटैक्ट रहेगा। ट्वेंटी टू थाउजेंड के ऊपर जब तक मार्केट है शॉर्ट करने का मत सोचिएगा। ट्वेंटी टू थाउजेंड के नीचे अगर मार्केट जाता है तो उसके बाद क्या होगा, ट्वेंटी टू थाउजेंड के नीचे मार्केट अगर जाने पे क्या होगा कि आपको मूवमेंट दिख सकता है towards twenty one nine thirty first level, eight eighty second level. Upside में ट्वेंटी टू थाउजेंड सेवेंटी ये लेवल क्रूशल रहेगा। ट्वेंटी टू थाउजेंड सेवेंटी के ऊपर निकला तो फर्स्ट लेवल आपका आता है जो ऑल टाइम हाई है ट्वेंटी टू वन थर्टी।
ट्वेंटी टू वन थर्टी के ऊपर ब्रेकआउट किया तो वन फिफ्टी तक कंजेशन जोन रहेगा, क्योंकि लोग स्टॉप लॉस मैक्सिमम उधर ही में बैठे हुए वन फिफ्टी वन फिफ्टी फाइव सबके स्टॉप लॉस वैसे ही बैठे हुए वो एक कंजेशन जोन है, उसको अगर ब्रेकआउट किया ना तो सौ डेढ़ सौ पॉइंट वाला जो कैंडल्स बनता है ना वो बनना चालू हो जाए। तो ध्यान रखिएगा कि twenty two one fifty, one fifty five, one sixty के ऊपर टिकना चालू किया, बड़े मूव्स देना चालू करेगा मार्केट। हो सकता है वहाँ से रिवर्स भी कर जाए, क्योंकि लास्ट दो तीन बार से यही हुआ है कि लोगों के स्टॉप लॉस वो लेता है ऑल टाइम हाई वाला और उसके बाद फिर रिवर्स कर जाता है। देखते हैं क्या होता है। पोजिशनल ब्रेकआउट ट्वेंटी टू वन फिफ्टी के ऊपर मिलेगा तो उसके लिए रेडी रहना है। उसके ऊपर अगर एक दिन क्लोजिंग कर दिया मार्केट तो फिर वहाँ से पोजिशनल ब्रेकआउट के लिए मार्केट रेडी हो जाएगा। तो देखते हैं कैसा होता है। फिर आते हैं कि बैंक निफ्टी में, बैंक निफ्टी में फोर्टी सिक्स थ्री हंड्रेड ये लेवल क्रूशल रहेगा। अच्छा, निफ्टी में कुछ ट्रायंगल रेंज बना सकते हैं क्या? देखिए प्रीमियम्स तो हाई चल रहे हैं, मंथली का twenty two five hundred and nineteen five twenty one five hundred, तो मंथली ट्रायंगल में तो अभी मेरे हिसाब से निकल जाना चाहिए। Twenty two three fifty four hundred के पास पहुँचेगा तो फिर ऊपर से निकल जाइएगा या फिर नीचे से पुट को और ऊपर शिफ्ट कर लीजिएगा। एंड मोस्टली इस रेंज में निकल जाना चाहिए। एंड कोई अगर स्ट्रैडल्स पे प्ले करना चाहता है तो मार्च का ट्वेंटी टू थाउजेंड स्ट्रैडल्स ना बेटर लग रहा है क्योंकि प्रीमियम्स उसमें ज़्यादा हैं। तो बफर भी मिल जाएगा आपको ट्वेंटी टू फाइव हंड्रेड ऊपर तक का एंड ट्वेंटी वन फाइव हंड्रेड नीचे तक का। इसी रेंज में मार्केट अगर नाचता रहा तो सौ डेढ़ सौ पॉइंट दिखे तो ये नेक्स्ट सात आठ दिन में मिल जाना चाहिए इसमें। तो देखते हैं उसके हिसाब से प्ले कर लीजिएगा। निफ्टी बैंक में क्या ध्यान रखना है, निफ्टी बैंक में forty six three hundred, forty six three hundred के नीचे अगर मार्केट टिकता है तो forty six one fifty and forty six thousand की तरफ मार्केट अप्रोच कर सकता है। फोर्टी सिक्स थाउजेंड टूटने पे थोड़ा सा पोजिशनल सेलिंग प्रेशर आ सकता है। अपसाइड का क्या ध्यान रखना है, अपसाइड में ध्यान रखना है फोर्टी सिक्स फाइव हंड्रेड का लेवल। फोर्टी सिक्स फाइव हंड्रेड जब तक नहीं तोड़ता है तब तक अपसाइड का स्विंग मत सोचिएगा। फोर्टी सिक्स फाइव हंड्रेड अगर तोड़ा मार्केट तो फिर क्या होगा, आपको एक अच्छा खासा स्विंग देखने को मिल सकता है। कहाँ तक स्विंग देखने को मिल सकता है, वो आपका फर्स्ट लेवल आएगा forty six seven hundred, second level आपका फोर्टी सेवन थाउजेंड तक मार्केट अप्रोच करने की कोशिश कर सकता है। तो उसके लिए मेंटली रेडी रहिएगा। इसमें कोई शैडल स्ट्रैंगल बन रहा है क्या? मेरे को लगता है कि इस वीक में इसमें पोजिशनल मूव भी मिलना चाहिए। कोई अगर प्ले करना चाहता है मंथली में या फिर मार्च में तो फोर्टी सेवन थाउजेंड का स्ट्रैडल प्ले किया जा सकता है। उसका नीचे में आपको ध्यान रखना है कि फोर्टी फाइव फाइव हंड्रेड के नीचे ना जाए एंड ऊपर में ध्यान रखना है कि forty seven thousand three hundred के ऊपर ना जाए। तो ये रेंज में अगर आपका रहता है forty five five hundred to forty seven three hundred, तो मार्च एक्सपायरी का स्ट्रैडल फोर्टी सेवन थाउजेंड में कोई प्ले करता है तो कोई दिक्कत उसको नहीं आनी चाहिए। तो ये आप देख सकते हैं, उसके हिसाब से अपना प्लानिंग कर सकते हैं। अदर एसेट क्लासेस की अगर बात करें तो गोल्ड एंड सिल्वर, तो गोल्ड एंड सिल्वर में आपका गोल्ड का व्यू मेरे हिसाब से तो बुलिश ही है, यहाँ से सिल्वर भी बुलिश ही चल रहा है। आप क्रूड का बात तो क्रूड तो सिक्सटी फाइव हंड्रेड के ऊपर क्लोजिंग दे चुका है, मैं तब से ही बोल रहा हूँ क्रूड बुलिश चल रहा है। मेरे हिसाब से क्रूड और बुलिश होगा एंड वापस से बड़े स्विंग की तरफ क्रूड बढ़ रहा है। ये एक नेगेटिव साइन होता है फॉर इकोनॉमी, बट उससे किसी को नहीं फर्क, दुनिया में किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता नेगेटिव साइन हो, किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, सब चीज़ ठीक है, चल रहा है, चलने देते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिए।